पुष्पांजली अर्पित करते हुए राश्टरुपिता महत्मा गांधी और देश के पूर प्रधारमंत्री लाल भादुर शास्त्री के चित्र पर कॉंग्रिस नेता सोनिया गांधी पुषपांजली अर्पित करते हुए महात्मा गांधी के चित्र पर और तमाम सारे सदस्य केंद्रिय मंत्री संसभवन के केंद्रिय कक्षमयाज राश्टरु पिता महात्मा गांधी और देश के पूर प्रधान मंत्री भारत रतन, लाल भाद्वर शास्त्री के चित्र पर पुषपांजली अर्पित करते हुए इतिशंकर जी, लाल भाद्वर शास्त्री को गुदली के लाल के नाम से भी जाना जाता था मतलब, बहुत ही निम्ण परिवार में उनका जन्म हुआ और बहुत ही विपरिद परिसितियों में उन्होंने अपना जीवन जिया लेकिन अपने आदर्शों के साथ कभी समझोता नहीं किया यह बहुत बड़ी सीख वो दे कर गए प्रधान मंतली रहे तब भी बहुत सामान ने रूप से बहुत सामान ने कपड़ों में वो रहे और यह कितने बड़ी प्रेड़ना देता है इस तरीकी का गिर्टित वर्धान देखिए पराक्रम जी आपकी बात से ही अगर सूत्र लूँ जी तो मुझे लगता है यह निम्न वर्गी जो शब्द है वो हमारा शब्द नहीं है क्योंकि अलग अलग वर्गों में मांटने की जो मैंने बात की न यहाँ पर वर्ग का आधार उसकी कसोटी क्या है कि उसके पास पैसा कितना है उसके पास संसाधन कितने है बारत्य संस्कृती में संसाधन नहीं संसकार की बात थी बिल्कुल ये संसकार बहुत महत्वपूर्ण है और इन संसकारों का ही प्रतिरूप है कि आज महात्मा गांधी के जो विचार है वो व्यश्विक स्थर पर चाहे हुए हैं ये तस्वीरे आप देख रहे हैं संसत्भवन परीसर के केंद्री कक्षु से जहाँ पर प्रधान मंत मंत्री पियुष गोयल समेत विभिन डलों के संसत्व सदस्य मौझूद हैं और संसत्भवन परीसर में अभी एक महत्वपूर्ण कारिक्रम का अयोजन किया जा रहा है जहां पर राष्ट्रुपिता महत्मा गांधी और पूर प्रधान मंत्री डाल भार्दुर शास्त्री की जयन्ती के मौके पर पूरे भारत से 99 चुनिंदा चात्रों को आमंत्रित किया गया है और ये भारत की युवा पिढ़ी हमारे देश के महान नेताओं के राष्ट निर्मान के योगदान पर इनमें से कुल 30 चैनित जो विध्यारती हैं वो अपनी बात रखेंगे प्रधान म लाल भाद्दूर शास्त्री के चित्र पर पुषपांजली अर्पेत करते हुए और अब ये तस्वीरे आप देख रहे हैं तमाम केंद्रिय मंत्री संसा सदस्य विभने दलों के सांसद आज देश की महान विभूती लाल भाद्दूर शास्त्री की पूर्व जैनती पर उन भूम बिर्ला की प्रेड़ना से एक महत्वपूर्ण कारिक्रम आज संसर्भवन के केंद्रिय कक्ष्व में अउजित हो रहा है जिसका सीधा प्रशारन आप देख रहे हैं आज भारत हमारे देश की दोनों महान विभूतियों को याद कर रहा है आज सुबह राज घाट पर पूरे देश ने कृतिग्य भाव से नमन किया महत्मा गांधी को विजय घाट पर याद किया हमारे देश के पूर प्रधान मंत्री लाल भादुर शास्त्री को और अब संसत्भवन के केंद्रिय कक्ष में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लुकसभाद यक्षों बिरला और विभिन दलों के संसत्स सदस्य पुषपांजली अर्पित करते हुए देश के दोनों महान नेताओं को इतने शुंकर जी अब आप कुछ कहें जी बिलकुल मैंने कहा कि ये निम्न वर्गिय की बात करें या कोई भी तो समाज को वर्ग में बांटना और वर्गों का की कसोटी सिर्फ पैसे के आधार पर आखना ये भारती समाज और उसके विचार के साथ अन्याय है यहां पर एक परिवार की पूझी उसके संसकार भी होते हैं तो संसकार की बात आवर्शक्त ही जिसे छोड़ दिया गया और उसी संसकार की कसोटी पर हमें अपने महापुरुशों को देखना चाहिए उन्होंने किन चीजों की बात की कौन से संसकार वो लेकर चले हो सकता है कि उनका परिवार उसके पास संसाधन ना हो मगर एक बच्चा पढ़ने के लिए जाता है तो नदी तैर कर पार करता है यह द्रड़निष्टे का संसकार नहीं है क्या और दो आने के लिए वो कोई गड़बड़ी नहीं करता और वो दो आनी की गड़बड़ी जो नाव से पार करने के लिए नहीं करी वो पूरे जीवन में कभी आपको लाल बहादुर शास्त्री जी के में नहीं मिलेगी अब बाद में भी एक ambassador कार खरीदने का एक किस्सा उसका जिक्र होता है इस देश का प्रधानमत्री जिसके पास उस समय के एक ambassador जैसी कार खरीदने का पैसा नहीं था आप कल्पना कर सकते हैं क्या आज 55,000 करोड के और 77,000 करोड के जो घोटाले निकल रहे हैं वो गांदी जी के नाम पर किया अखवार गांदी जी ने शुरू किया था हम उनकी पत्रकारिता कर रहे हैं आप कल्पना कर सकते हैं जिन्होंने लोगों को संसकार दिया और पैसे से आपकी ताकत नहीं आ की जाएगी ये कहा सबसे कमजोर जो है